हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं twins my world. बहुत सारी जो गर्भवती महिलाएं हैं उनके मन में एक क्वेश्चन लगातार आता रहता है कि उनके पूरी प्रेगनेंसी में एक भी ग्रहण नहीं आए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आ ही जाता है। इसके पीछे की साइंटिफिक नॉलेज क्या है, रीज़न क्या है, लॉजिक क्या है, मैं नहीं जानती हूँ कि क्यों इसको इतना ज़्यादा प्रभावशाली माना जाता है, क्योंकि कहीं सुनी बातों पे पढ़ना भी कहीं ना कहीं गलत होता है, लेकिन जो चीज़ें मान्यताएं चली आ रही हैं, धारणाएं चली आ रही हैं, उनमें भी कहीं ना कहीं बहुत बड़ा लॉजिक ज़रूर होता है। तो बिना किसी लॉजिक को समझते हुए अगर सवाल आपके बच्चे के आती है, जब उनके ऊपर कुछ बात आती है, तो ऑब्वियस सी बात है कि माँ वो सारे प्रिकॉशंस लेने के लिए तैयार हो जाती हैं जिससे कि उनका बेबी काफ़ी अच्छा रहे, हेल्दी रहे, उसको किसी तरह का नुकसान नहीं हो। तो जो बड़े लोग होते हैं उनकी कुछ धारणाएँ होती हैं, उनके हिसाब से जो चीज़ें उन्होंने देखी उनके साथ वो चीज़ें फेस हुई, तो ऑब्वियस सी बात है कि वो सारी चीज़ें हमें भी बताएंगे, हमें भी फॉलो करने के लिए बोलेंगे। तो इसमें कोई भी चीज़ गलत नहीं है, क्योंकि बड़े अगर हमसे कुछ कहते हैं करने के लिए तो उसको कर लेना चाहिए, क्योंकि उसमें अगर उनका मन रह जाता है तो उसमें कुछ भी गलत नहीं है। लेकिन शर्त ये होनी चाहिए कि कितने हद तक किसी मान्यता को अगर आप मान सकते हैं जितना कि आपका शरीर बेयर कर सके। कोई भी रूल और रेगुलेशन किस लिए होती है, हमारी बेहतरी के लिए होती है। अगर कहीं ना कहीं कोई ऐसे रूल फॉलो करने से हमारे शरीर को तकलीफ हो रही है, हमारे बच्चे को नुकसान पहुंच रहा है, तो इस रूल का कोई मतलब नहीं बनता है। तो बस एक धारणा चली आ रही है, अगर फॉलो कर लेंगे तो कोई बुराई भी नहीं है। तो कौन कौन सी चीज़ें गर्भावस्था में लेडीज़ को ध्यान में रखनी चाहिए ग्रहण के टाइम पे, वो कंप्लीट वीडियो की जानकारी देने की कोशिश करूंगी। और मेरे खुद के पर्सनल एक्सपीरियंस में आपको बताऊंगी कि मैंने खुद के ग्रहण में क्या किया था, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि प्रेगनेंसी का जो टाइम होता है 9 महीने का होता है और 1-2 ग्रहण तो पड़ ही जाते हैं। तो मैंने पर्सनली क्या किया था वो मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगी, तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और हाँ, टेंशन बिल्कुल भी मत लीजिए। मैं जानती हूँ कि टेंशन हो जाती है क्योंकि सवाल तो आपके बच्चे का है, लेकिन इस समय आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले ग्रहण कैसे होता है इसके बारे में आपको साइंटिफिक बात बताने का कोई मतलब नहीं बनता है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये जो रिसेंट अभी सूर्य ग्रहण पड़ने वाला है वो 14 दिसंबर 2020 को पड़ने वाला है, जो कि शाम में पड़ेगा। 7:03 से शुरू होके रात के 12:23 पे ख़त्म हो जाएगा। अब आप लोग बोलोगे कि ये रात में कैसे ये सूर्य ग्रहण आ गया, तो ये इंडिया में नहीं दिखाई देने वाला है, इसका इंडिया में अनसीन ये रहेगा। ये बाकी कंट्रीज़ में कुछ कुछ कंट्रीज़ हैं वहाँ पर वो दिखाई देगा, लेकिन जब सूर्य है तो ऑब्वियस सी बात है ग्रहण है, तो आपको इस रूल की फॉलो ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि जितने सारे रूल रेगुलेशन बनाए जाते हैं वो हमारी बेहतरी के लिए बनाए जाते हैं। तो अगर फॉलो हो जाता है तो बिल्कुल फॉलो करिए। तो कौन कौन से ऐसे फॉलो करने वाले रूल्स हैं जो कि ज़रूरी हैं, उनको करना ज़रूर चाहिए। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि किसी भी नुकीली चीज़ का प्रयोग आप बिल्कुल भी मत करिएगा।
भूल कर भी नहीं करिएगा। और ये जो सूतक का समय होता है, बहुत लोगों को कंफ्यूजन होती है कि सूतक क्या होता है। तो अगर ये इंडिया में दिखाई देता है तो मान के चलते हैं कि जो आपकी ग्रहण की जो ड्यूरेशन है, जैसे 7 बजे से शुरू हो रहा है, 7:03, तो उसके 12 घंटे पहले से सूतक काल शुरू हो जाता है। और सूतक और जो ग्रहण का जो एक्चुअल एंड टाइम है, जैसे कि 12:30 है, 12:23, तो उसके 12 घंटे के बाद सूतक खत्म होता है। लेकिन जब यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है तो सूतक को मानना कहीं ना कहीं गलत होगा, क्योंकि बहुत सारे रूल रेगुलेशन वहीं से फॉलो होना शुरू हो जाते हैं। किसी भी तरह के शुभ काम नहीं होते हैं, पूजा पाठ नहीं होती है, बहुत सारी चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए। लेकिन स्पेसिफिकली मैं अगर ग्रहण की बात करूं तो ग्रहण के जो रूल रेगुलेशन है आपको उस समय से फॉलो करने चाहिए जिस समय से एक्चुअल जो सूर्य ग्रहण है वो पड़ने वाला है। जैसे मैंने आपको बताया कि किसी भी तरह की नुकीली चीज़ों का प्रयोग आप बिल्कुल भी मत करिएगा, ये आप प्लीज़ मत करिएगा। मैंने खुद भी नहीं किया था, क्योंकि जितने भी चाकू हैं, छुरी हैं, जितनी भी नुकीली चीज़ें हैं, पेन, पेंसिल, इन सब का भी प्रयोग करना वर्जित होता है, नहीं करना चाहिए। तो देखिए ऑब्वियस सी बात है, 4-5 घंटे की बात है, नहीं करिएगा तो कोई भी हर्ज नहीं है। लिखने तक का भी काम नहीं करना चाहिए, पेन को भी नुकीली वस्तु में आती है तो पेन, पेंसिल, इन सब का भी प्रयोग मत करिएगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, बहुत सारे लोग ये मानते हैं कि इस ड्यूरेशन में खाना पीना नहीं चाहिए, ना ही खाना बनाना भी नहीं चाहिए, खाना बनाने की कोई प्रक्रिया नहीं होती है। तो ऑब्वियस सी बात है कि शाम में अगर हो रहा है, 7:03 से स्टार्ट हो रहा है, तो आप खाना बनाने का जो काम है वो पहले ही कर लीजिए, उसके पहले ही खा लीजिए, क्योंकि आपके शरीर को देखिए कंटिन्यूअस न्यूट्रिएंट्स चाहिए। तो नो मैटर कि आप, ज़रूरी तो नहीं है ना कि 9-10 बजे ही आप खाओ, इस समय आप थोड़ा जल्दी खा लीजिए ताकि आप पूरी तरह से एनर्जी लेवल आपकी मेंटेन रहेगी और आपको ग्रहण का भी कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो ग्रहण से पहले ही खा लीजिए। अगर आपको थोड़ा सा भी मन में डाउट रहता है तो आप उन सारे जितने भी खाने पीने की जो वस्तुएं हैं उनमें आप तुलसी का पत्ता रख लीजिए, पानी जो पीते हैं उस पर भी तुलसी का पत्ता रख लीजिए। तो ऐसा माना जाता है कि जो निगेटिव एनर्जी है उनका खात्मा हो जाता है। और निगेटिव एनर्जी से मेरा संबंध यूवी रेज से है, जो भी बहुत हार्मफुल रेज जो निकलती हैं उनका असर डायरेक्ट देखा जाता है। तो ये सारी चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि जब ग्रहण का टाइम चलता है उस समय बहुत सारे जो हार्मफुल रेज हैं वो निकलती हैं। तो ऐसा माना जाता है कि घर से बाहर भी आपको स्टेप आउट नहीं करना चाहिए। तो कोशिश करिए, ऑब्वियस सी बात है कि शाम का वक्त आ गया है तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें अगर नहीं हो, कोई अगर इमरजेंसी नहीं हो तो बाहर जाना आप प्लीज़ अवॉइड कर दीजिए, क्योंकि ये आपकी स्किन के लिए वगैरह भी अच्छी नहीं होती है जो हार्मफुल रेज होती हैं। और इसका डायरेक्ट अगर आपके गर्भ पे भी अगर इसका रेज पड़ता है तो ये बुरा माना जाता है। तो कोशिश करिए कि अवॉइड ही करिए, लेकिन अगर इमरजेंसी आ जाती है तो आपको बेशक जाना चाहिए, लेकिन कोशिश करिए कि अपने आप को पूरी तरह से ढक लीजिए, किसी कंबल से ढक लीजिए या कोई मोटी चीज़ जो चादर या शॉल आती है उससे ढक के जाइए। तो चॉइस आपकी है, आपको किस तरह से करना है, लेकिन कोशिश करिए कि आपको अवॉइड ही करना चाहिए। लेकिन बहुत सारे ऐसे भी घर होते हैं इंडिया में जो बाथरूम थोड़ा दूर होता है किचन थोड़ा सा दूर होता है, आंगन वाला सिस्टम होता है, तब क्या करेंगे? तो देखिए इसके लिए मैंने आपको बता दिया कि 7 बजे से शुरू हो रहा है, जैसे 7:03 से, तो जितने भी खाने पीने बनाने वाली जो चीज़ें हैं आप उसको पहले ही कर लीजिए, पहले ही बना लीजिए। और जहाँ पर आपको खाना है वहाँ पर वो खाने को आप लेके आइए, या बाथरूम जाना है तो अपने आप को पूरी तरह से कवर करके जाइए। मैं आपको ये नहीं बोलूँगी कि आपको 5 घंटे तक होल्ड करके रखना है, क्योंकि ऑब्वियस ही बात है कि प्रेगनेंसी है तो बहुत बार टॉयलेट जाना पड़ सकता है। टॉयलेट आप आराम से जाइए, क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये भी मानना होता है कि इस समय टॉयलेट आपको नहीं जाना है, आपको बैठना नहीं है, लेटना नहीं है। तो अगर आप बताइए कि इतने अगर आप कड़े नियम को फॉलो करेंगे तो क्या आपके और आपके बच्चे के लिए नुकसानदायक नहीं होगा? ऑब्वियस सी बात है कि होगा। तो आपको अपना दिमाग भी लगाना है कि कौन कौन से रूल आपको फॉलो करने चाहिए और कौन कौन से रूल आपको फॉलो नहीं करने से भी चलेगा। तो आप इसका सब्स्टिट्यूट निकालिए। जैसे अगर आपको बाथरूम जाना ही है तो रेज से प्रॉब्लम है, जाने से प्रॉब्लम नहीं है, तो आप अपने आप को पूरी तरह से ढक लीजिए और फिर आप बाथरूम जाइए, कोई इशू की बात नहीं है। रही बात, जैसे मैंने आपको नुकीली चीज़ें बोली वो स्ट्रिक्टली आप अवॉइड कर दीजिए। 5 घंटे अगर आप नहीं लिखिएगा या नहीं सिलाई करिएगा तो उसमें कोई हर्ज नहीं है, नहीं करना चाहिए। और सुई धागे का प्रयोग गर्भावस्था में करना चाहिए या नहीं, इसके लिए सेपरेट मैंने एक वीडियो बनाई है, तो वो आई बटन पे उसका लिंक है, जाके ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग तो पूरी गर्भावस्था सुई धागे को अवॉइड करते हैं, तो इसके पीछे लॉजिक क्या है आप लोग जाके ज़रूर देख लीजिएगा। लेकिन मैं आपको नटसेल में यही बोलूँगी कि ग्रहण का टाइम है तो इस समय भगवान की पूजा नहीं किया जाता है। बहुत सारे घरों में बहुत सारे नियम होते हैं, लेकिन मन में उनकी जो भक्ति आप कर ही सकते हैं, कुछ मंत्रोच्चारण कर सकते हैं, कुछ गीता वगैरह का पाठ कर सकते हैं या कुरान, जिसको भी आप मानते हैं, जो भी धर्म से आप बिलोंग करते हैं, बस आप अपने ईश्वर को ज़रूर मानिए। क्योंकि देखिए 1 to 1 connection तो आपका उनके साथ है, भले आप पूजा करिए, मूर्ति पूजा करिए, फोटो की पूजा करिए, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन आप मन मन में उनकी स्तुति कर सकते हैं। और रही बात, आपको इस समय थोड़ा सा फ़ोन वगैरह भी अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि माना जाता है कि कई हार्मफुल रेज आपके फ़ोन में भी आपको पता है कितने सारे रेडिएशन होते हैं, तो इस समय आप अवॉइड ही कर दीजिए। और सोने, लेटने, बैठने, इन सब का कोई मतलब नहीं होता है। आप आराम से सोइए, आराम से बैठिए, जो करवट लेना चाहते हैं वो करवट लीजिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है, कोई दिक्कत नहीं होती है। और मैंने खुद अपनी प्रेगनेंसी में क्या किया था वो भी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहूँगी। मेरी प्रेगनेंसी में भी 2 या 3 बार चंद्र ग्रहण, सूर्य ग्रहण आया था, तो हमारे तरफ भी यही सारी धारणाएं हैं कि खड़े रहा जाता है। लेकिन एक ये भी सब्स्टिट्यूट है कि अगर आप खड़े नहीं हो सकते हैं तो आपके बिहाफ में एक आपकी हाइट का एक डंडे को ले लीजिए, उसको आप अपने हिसाब से नाप लीजिए, जो आपकी जो सेम हाइट है, और उसको एज अ आपके बिहाफ में उसको डंडे को खड़ा कर दीजिए। तो ऐसा माना जाता है कि वो आप नहीं बल्कि आपके बिहाफ में वो डंडा खड़ा है और कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। और सबसे जो सटीक तरीका जो मैंने किया था, डंडा तो मुझे मिला नहीं था, मैंने किया था कि अपने हाइट को नाप के, जितनी मेरी हाइट है एक धागे से नाप लिया था और धागे को स्टैंडिंग पोजीशन पे दीवार पे लगा दीजिए, जहाँ कहीं भी आपको सुटेबल लगता है। दीवार के जैसे दरवाजे के पीछे की जो दीवार होती है वहाँ पर चिपका दीजिए, मतलब सेलो टेप से आप लंबा पूरा उसको स्टैंडिंग पोजीशन में कर दीजिए। और बहुत सारे लोगों का ये भी क्वेश्चन रहता है कि उस धागे का क्या करना है, तो बस उसको एज it is छोड़ दीजिए और खुद भी हो जाएगा 1-2 महीने के बाद, 4 महीने के बाद फिर अपने आप आराम से उसको हटा सकते हैं सफाई करते वक्त, तो कोई इशू की बात नहीं है। अगर धागा सेलो टेप से पड़ा भी है तो वो आपको बहुत ज़्यादा गंदगी भी नहीं लगेगा, वो तो दीवार के पीछे है, नहीं पता चलेगा, लेकिन डिलीवरी के बाद इसको आप आराम से हटा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप लोग फॉलो करिए और देख लीजिए इसका कोई, देखिए भगवान कहा जाता है ना कि जो आपके कर्म होते हैं, कर्म के हिसाब से आपको फल भी मिलता है। लेकिन हाँ, ग्रहण को लेकर डरना नहीं है, सावधानी बरतिए, सबकी बात भी रखिए, सबका दिल भी रह जाएगा और चीज़ें सॉल्व भी हो जाएंगी और किसी तरह की कोई परेशानी भी नहीं आएगी। का ये भी मानना होता है कि जैसे ही आपका ग्रहण खत्म होता है उसके बाद स्नान करना चाहिए, लेकिन ये 12:23 पे ख़त्म होगा जो कि रात में है, तो ऑब्वियस सी बात है कि इतनी ठंड में कोई भी नहीं नहाएगा और नहाना चाहिए भी नहीं, क्योंकि गर्भवती महिलाओं को जितने गर्म चीज़ों का अगर वो सेवन करती हैं या फिर गर्माहट उनके शरीर में अगर बनी रहती है, वो उनके और उनके बच्चे के लिए काफ़ी अच्छा होता है। रात में नहाना आपकी सेहत को ख़राब कर सकता है, इसलिए इन सारे मिथ्स में आप ना पड़िए। सुबह जैसे ही आप उठते हैं, जो भी आपकी दिनचर्या है उसके हिसाब से ही आप नहाइए, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। अगर मन में कुछ और डाउट है, कुछ और भी जानकारी चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर करें, मैं रिप्लाई देने की कोशिश करती ही करती हूँ। मेरे बाकी वीडियोस देखिए, चैनल पसंद आ रहा है, अगर अच्छा लग रहा है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलिए। Thanks for watching Twins My World.